किसी व्यक्ति के चरित्र का निर्मान कैसे करें, किसी व्यक्ति के चरित्र का निर्मान एक जटिल और निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, जिसमें व्यक्तिकत पसंद, आनुभव और मूल्यों का संयोजन शामिल होता है। यहां कुछ कदम दिये गए हैं जिन्हें आप अपना चरित्र विकसित करने और बनाने में सहायता के लिए उठा सकते हैं. 1. आत्म चिंतन अपने मूल्यों, विश्वासों और सिध्धान्तों पर विचार करने के लिए समय निकालें. इस बात पर विचार करें कि आपके लिए क्या महत्वपूर्ण है और आप किस तरह का व्यक्ति बनना चाहते हैं. अपने आप से ऐसे प्रशन पूछें, मेरी ताकत और कमजोरियां क्या हैं, मेरे मूल मूल्य क्या हैं, मैं दूसरों पर किस प्रकार का प्रभाव डालना चाहत हूँ. लक्ष निर्धारित करें विशिष्ट लक्षियों को परिभाशित करें जो उस व्यक्ति के अनुरूप हो जो आप बनना चाहते हैं. ये लक्ष व्यक्ति गत्विकास, रिष्टे, करियर या आपके जीवन के किसी अन्यक्षेत्र से संबंधित हो सकते हैं. लक्ष न पहचान करें जिनकी आप प्रशंसा करते हैं और जिन्हें विकसित करना चाहते हैं. इमांदारी, करुणा, सत्यनिष्ठा, द्रिड़ता और दयालुता जैसे गुणों को अक्सर सराहनी ये माना जाता है. इन गुणों को अपने दैनिक जीवन में अपनाने का अभ्यास करे और उन्हें अपने कारियों और दूसरों के साथ बातचीत में लगातार प्रदर्शित करने का प्रयास करें. इसे व्यक्तियों को देखें जो उन चरित्र गुणों को अपनाते हैं जिनकी आप प्रशंसा करते हैं, वे एतिहासिक हस्तियां, सार्वजनिक हस्तियां, परिव निरंतर सीखना और आत्म सुधार आजीवन सीखने और व्यक्तिगत विकास के लिए प्रतिबधता बनाएं। किताबें पढ़ें, सेमिनार में भाग लें, पाठ्य क्रम लें और ऐसी गतिविधियों में शामिल हों जो आपके ग्यान और परिप्रेक्षे को व्यापक बनाती हैं। दूसरों से प्रतिक्रिया लें, आलोचना के प्रति खुले रहें और खुद को बेहतर बनाने के लिए सक्रिय रूप से काम करें। 6. आत्म अनुशासन का अभ्यास करें। चरित्र निर्मान के लिए आत्म अनुशासन और सचेत विकल्प चुन्ने की क्षमता की आवश्यक्ता होती है, जो आपके मूल्यों और लक्षियों के अनुरूप हो। स्वस्थ आदतें और दिन्चर्या विकसित करें, जो आपके व्यक्तिगत विकास में सहायक हो। इसमें नियमित व्यायाम, ध्यान, जर्नलिंग या कोई अन्य अभ्यास जैसी चीजें शामिल हो सकती हैं, जो आपके समग्र कल्यान में योगदान करती हैं। इमानदारी के साथ कार्य करें। इमानदारी चरित्र का एक महत्वपूर्ण पहलू है। अपने मूल्यों के अनुरूप कार्य करें और स्वयं के प्रती सच्चे रहें। अपने कार्यों के प्रती इमानदार, विश्वसनिय और जवाब देह बने। दूसरों के साथ सम्मान और निश्पक्षिता से व्यभार करें और हमेशा सही काम करने का प्रयास करें. भले ही वह चुनौती पूर्ण हो. 8. चुनौतियों और असफलताओं को सुईकार करें चरित्र विकास में अक्सर चुनौतियों और असफलताओं का सामना करना शामिल होता है इन अनुभवों को विकास और सीखने के अवसरों के रूप में अपनाएं बाधाओं पर काबू पाने से आपका चरित्र लचीलापन और समस्या समाधान कौशल मजबूत हो सकता है 9. अपने आपको सकारात्मक प्रभावों से घेरें अपनी कमपनी को बुद्धिमानी से चुने और अपने आपको ऐसे व्यक्तियों से घेरें जो आपके चरित्र विकास को प्रेरित और समर्थन करते हैं ऐसे रिष्टों और समुदायों की तलाश करें जो व्यक्तिगत विकास को बढ़ावा दें और सकारात्मक प्रभाव प्रदान करें 10. सहानुभूती और करुणा का अभ्यास करें दूसरों को समझने और उनके साथ सहानुभूती रखने की अपनी क्षमता विकसित करें करुणा विकसित करें और अपने आसपास के लोगों की मदद और समर्थन करने का प्रयास करें एक मजबूत चरित्र के निर्माण में केवल आत्म सुधार शामिल है बलकि दूसरों के जीवन पर सकारात्मक प्रभाव डालने की प्रतिबधता भी शामिल है याद रखें चरित्र निर्माण एक सतत प्रक्रिया है जिसके लिए निरंतर प्रयास और आत्म चिंतन की आवश्यक्ता होती है इसमें समय, धैर्य और व्यक्तिगत विकास के प्रतिबधता की आवश्यक्ता होती है